सदर विधायक प्रकाश द्विवेदी ने भरा नामानकन पत्र का पहला सेट सोमवार को सदर विधायक प्रकाश द्विवेदी अपने कुछ समर्थकों के साथ बांदा तहसील पहुंचकर आगामी 23 फरवरी चौते चरण में होने वाले मत्दान के लिए अपना नामानकन पत्र का पहला सेट दाखिल किया तहसी के बाहर गेट पर पत्रकारों से बातचीत में विधायक प्रकाश द्विवेदी ने बताया कि एक बार फिर उत्तर प्रदेश में तीन सो पार सीटे जीत कर भाजापा की सरकार बनाएगे रिपोर्ट प्रभंजन कुमार गुपता जिला समवाद दाता बांदा एवीपी आज आज आपने पहला नामांकन दाखिल किया है मर्तमान में भी आप बांदा सदर से विधायक हैं इस बार किस तरह की चुनाउती देख रहे हैं चुनाओं आज पहला सेट नामांखन पत्र का हमने दाखिल किया है रही बांदा छोड़िये पुरे उत्तर प्रदेश में किसी भी प्रकार की भाजपा के सामने कुल किनोटी नहीं है एक बार फिर तीन सो पार के संकल्प के साथ भाजपी जन्ता पार्टी का चुनाओं आम जन्ता लड़ रही है और आम जन्ता